हेलो फ्रेंड्स बीबी गार्डन में आपका स्वागत है तो फ्रेंड्स आज में शेर करूंगी आपसे कुछ ऐसे प्लांट जो फूल देते हैं मगर इनको बहुत बड़े गमले की ज़रूपत नहीं होती है अगर आपके पास जगा नहीं है बहुत बड़े बड़े गमले रखने की तो आप इस तरह के प्लांट लगा सकते हैं जो मैं आपसे इस वीडियो में शेयर करूंगी जो शोटे गमलों में ही अच्छे से चलते हैं और फूल भी देते हैं तो इस तरह के ही प्लांट आप से मैं शेयर करूंगी तो आईए देखते हैं कौन-कौन से हैं वो प्लांट जो शोटे गमलों में सालों साल चलते हैं तो सबसे पहला प्लांट देखिए रेंलीली है तो यह से अभी गर्मी का सीजन है और आने वाला जो सीजन है बरसात का सीजन है तो यह गर्मी के सीजन में और बरसात के सीजन में फ्लावरिंग करता है और देखिए यह प्लांट लगा हुआ है जिसमें फूल आ रहे हैं मेरा यह प्लांट लगा हुआ है, एक लेटर का जो पेंट का डबर रहता है, उसमें लगा हुआ है, तो और यह कही सालों से इसी में लगा हुआ है, यह बल्ब से गुरू होते हैं, रेन लिली के प्लांट, और इनको बहुत बड़े गमले की जूर्ट नहीं होती है, अगर आपके पास ज्यादा जगा नहीं है, तो आप इस तरीके से एक जदो लिटर के डिबे में इसके एक दो बल्ब जा तीन बल्ब लगा के इससे फूल ले सकते हैं, हर साल इस मेरे इस प्लांट में फुलावरिंग होती है, इसको बहुत बड़े गमले में लगाएंगे, तो बहुत ज प्लावरिंग करता है, मगर बना रहता है ये प्लांट और देखिए इसमें देशी हाइब्रेड दोनों तरह के प्लांट होते हैं, और दोनों जो है चोट चोटे गमलों में देखिए, मैंने ये सभी प्लांट लगाए हुए हैं, तो इसलिए मैं आपको अपने एक्स्पिर अगर आपके पास ज्यादा स्पेस नहीं है, इस तरह के चोट चोट चोटे फूलों के प्लांट लगाना चाहते हैं, तो चोट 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 गमले भी मिलते हैं मार्केट में, उन में इस तरीके से प्लांट लगाके आप अपने ग कहती छोटे से गमले में लगा हूँ जो चार इंच का नर्सरी पॉट होता है जब इसमें फूल कहले है तो आप इसको आट इंच कsomething प्राशिक फॉट होते हैं तो एक दो बल्ब हो हो तो यह बहुती आराम से जो है चार शे में चलता है तो इसको भी आप लगा सकते हैं ये भी 불ब के थिरू गुरु होता है permanent plant होता है ये भी फ्लावरिंग करता है कर्मियों में अगर पूरा साल बना भी रहता है ये तो देखे ये बाडल का से बना हुआ प्लान्टर होता है इसको जधा पानी की रिक्वर्मेंट नहीं रहती है अच्छे से जहां आपके गार्डन में दूप आती हो बहांप इसको रखाएए जो बरसात में जब बारिश होते जोती रहती है तूर्ण से घी में हैं जाए इसको बहुत जीधा पानी बर्सात का नहां मिले तो देखी इस तरीकि़ सेज चोट आप बहुत ऊर्डव की शे भीक्री ले और मे बहुत अराम से चलता है और मेरे कुछ जोप स्टा इस बटे यह आप देखी यह प्लांट आरा. तो बोगनमिल्या का प्लांट तभी अच्छे से फूल आते हैं जब इसके जो रूट्स है वो बॉंड हो जाएं तभी ये प्लांट फ्लावरी करता है अगर आप नर्सरी से इसका प्लांट लाते हैं तो इसको बहुत बड़े गमले में ना लगा के चोटे गमले में ही ये उससे बहुत बड़े गमले की इसको जुरूरत नहीं रहती है चेंच के गमले में ये बहुत अराम से चलता है और क्योंकि इसकी रूट्स नहीं फैलती है ये भी छोटे गमलों में आप लगाके इसको अपने गार्डन को एक कलरफुल लुक दे सकते हैं तो अगला प्ल जाते हैं तो च्छोटे गमलों में लगाके आप इसे अच्छे से फलावरिंग ले सकते हैं और देखिए चार इंच का जो नर्सरी प्लावरिंग होता है उसमें मैंने लगाई वह थैं दो जीब हो रही है और इसकी खासिदध यहां क्यों कि फूल जब खिलते हैं तो महिनो प्लांट पे बने रहते हैं और, जब शूक जाते हैं तो उनी को आग अगर मिट्टी में मिला तो उनी से आपको निव प्लांट भीश के मिल जाते हैं, तो पैंटाज का प्लांट भी एक ऐसा प्लांट है जिसको बहुत बढ़े गमले की जूरत नहीं होती है, खासकर जो ड्वार्फ वराइटी आजका नर्सडी पर मिलती है जो प्लांट छोट छोटे रहेके से आपको डेरों फूल देते है तो उसको भी आप अगर आप नर्सडी से लाते है तो 6-8 इंच के गमले में लगाए आपको डेरों फूल देए देगा और इसमें आपको बहु गमले की जूरत नहीं होती है देखिए में इस प्लांट को लगाया हूँ है एक जो पेंट का डिबा रहता है पांच लेटर का उसमें देखिए मैंने बहुत सारी कटिंग लगाई है तो उसी में इसी से यह फ्लावरिंग कर रहा है तो यह प्लांट पूरा साल फूल देता है और अच्छे से यह चोटे गमलों में चल जाता है तो अडेनियम देखिए अडेनियम को भी कोई बहुत बड़े गमले की जूरत नहीं होती है और देखिए यह यह मेरा प्लांट आप देख रहे हैं यह मैंने सीड से ग्रो किया था पिछले साल और अभी यह प्लांट एक सा अपरिमेंट नहीं रहती है और नहीं आप इसको बड़े गमले में लगाएंगे तो यह अच्छे से चलता है उसके बाद देखिए यह परपल हर्ट तो परपल हर्ट भी जो है फूल देता है गर्मी के दिरूं में बना रहता है पूरा साल अपने कलरफुल लीव के साथ और इस पलन्ट बाद को भी बहुत बड़े गमले की जुरूरत नहीं होती है चोटे गमले में भी यह बहुत अराम से चलता है और अगर आप बड़े गमले में लगाएंगे तो यह बहुत जादा फैल जाता है मगर चोटे गमले में लगा कि अपने गार्डन को یک कलरफुल प् पानी वाला जो मग रहता है तो उसे में ये लगा हुआ है जो होगा 4 इंच का तो बहुत अच्छे से ये चल रहा है इसमें इसको अगर जितना आप बुशी लुक देना चाहते हैं तो इसकी पिंचिंग प्रोनिंग करते रहीए तो ये उतने अच्छे से इसकी जो बुशी ल बिलते हैं, तो इसको भी अगर आप लगाते हैं तो छोटे गमले में लगाइए बहुत बड़े इसको जुरूट नहीं होती है, तो फ्रेंट्स यह थे कुछ नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ, तब तक लिए, बाई, हैपी गार्णिंग